जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, हमारे Indian Air Force वायुसेना पहले से ही अपने ब्रांड न्यू फाइटर नए बेड़े का अपग्रेडिंग क्यों कर रहा है? जी हाँ, ध्यान रखें, Indian Air Force को अब तक 36 में से 30 Rafale Fighter Jets मिल चुके हैं जो ऑर्डर दिया गया था, जिसमें से 6 अप्रैल 2022 तक हमारे भारत में पहुंच जाएंगे और जनवरी 2022 से इंडिया स्पेसिफिक इन्हांसमेंट के साथ तैयारी किया जाएगा। जी हाँ, ताकि राफेल की कैपेबिलिटीज क्षमताओं को और मजबूत किया जा सके। और यह इंडिया स्पेसिफिक इन्हांसमेंट को प्रमाणित करने के लिए R B zero zero eight Rafale विमान को उतारा गया है। जी हाँ, और इसका जांच भी हमारे Indian Air Force की तरफ से फ्रांस में किया जा रहा है। सो फ्रेंड्स, इसमें देखा जाता है कि हमारे इंडिया स्पेसिफिक इन्हांसमेंट में जो जो रिक्वायर्ड आएंगे, जो मिसाइल्स आएंगे, जो सेंसर्स आएंगे, उनके साथ ये फाइटर्स कैसा परफॉर्मेंस करता है। यदि ये परफॉर्मेंस बिल्कुल सक्सेसफुल होगा तो ये अपग्रेडेशन हमारे अभी मौजूद भारत में जो राफेल, इनके ऊपर यह अपग्रेडेशन किया जाएगा, जिसमें high capable missile, low band jammer और सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम्स का इंटीग्रेशन शामिल है। हमें ये अपग्रेडिंग क्यों चाहिए? जी हाँ, ध्यान रखें, हमारे टकराव चीन के साथ चल रहा है, साथ साथ पाकिस्तान के साथ भी अभी कंटिन्यूसली जारी है, जिसके साथ लड़ने के लिए हिमालय और थार रेगिस्तान द्वारा निर्धारित एक जटिल मौसम पैटर्न द्वारा नियंत्रित होती है, जिसके अंदर माइनस जीरो डिग्री टेम्परेचर के साथ साथ हाई एल्टीट्यूड एरियाज भी शामिल रहते हैं। तो ये प्रतिकूल परिस्थितियों को देखते हुए हमारे Rafale fighter jet को काबिल बनाया जा रहा है। जी हाँ, जैसे फाइट कर सके ये हाई एल्टीट्यूड एरिया पर। जी हाँ, जैसे Indian Air Force की वर्तमान जरूरतों से मेल खा सके ये अपग्रेडेशन कार्यक्रम, और इसे देखते हुए सावधानी पूर्वक अपग्रेडेशन किया जा रहा है। जी हाँ, बड़ी बात यह है कि यह कार्यक्रम में helmeat Mounted optics और टारगेटिंग मैकेनिज्म पायलट को बिजली गति से वेपन को फायर करने की अनुमति देगा। जी हाँ, इस तथ्य को देखते हुए कि भारत की चीन पाकिस्तान के साथ एक अस्थिर सीमा है। जी हाँ, जो जीरो डिग्री टेम्परेचर शून्य तापमान के साथ लद्दाख और कश्मीर के क्षेत्रों में स्थित है और हमारे राफेल जेट में Leh लद्दाख ऊंचाई वाले ठिकानों से ऑपरेट करने के लिए cold engine start capabilities भी शामिल है। मतलब हाई एल्टीट्यूड एरिया पर चाहे जितना ठंडी हो, हमारे Rafale fighter jet engine start ही होगा। साथ साथ हमारे राफेल में X guard fiber optic towed decoy system से लेस किया जा रहा है, ताकि एयरक्राफ्ट राफेल को एयर टू एयर, हवा से हवा और सरफेस टू एयर, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलों से दूर रखा जा सके। जी हाँ, मतलब अर्ली वार्निंग सिस्टम होता है। और आप लोगों को पता ही होगा कि राफेल स्काल्प मिसाइल से भी लेस होता है, जो स्टील्थ होने के साथ साथ 100 किलोमीटर टारगेट कर सकता है, जो पाकिस्तान जमीन पर व्यवहारिक रूप से किसी भी टारगेट को नष्ट करने में सक्षम होगी। जी हाँ।